हेलो नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत है। मेरे प्यारे साथियों, जैसे कि अभी एग्जाम आ रहा है IBPS RRB PO clerk का, ठीक है। तो आप में से बहुत सारे कैंडिडेट्स होंगे जो इस एग्ज़ाम को देने वाले हैं और इस एग्ज़ाम में मैथ्स और रीजनिंग ही होता है। इसका जो पहला एग्ज़ाम अभी होगा प्री एग्ज़ाम, इसमें मैथ और रीजनिंग रहेगा। इसमें अभी आप लोगों को इंग्लिश नहीं पढ़ना है, मेंस के लिए पढ़ना है, लेकिन प्री एग्ज़ाम के लिए मैथ और रीजनिंग है ना। और मैथ और रीजनिंग आपका चालीस चालीस क्वेश्चन रहेगा, चालीस क्वेश्चन मैथ से और चालीस क्वेश्चन रीजनिंग से। और बहुत ही इजी ये एग्ज़ाम माना जाता है। अगर एसबीआई की तुलना करें, एसबीआई से इसकी तुलना करें तो एसबीआई की तुलना में ये बहुत ही छोटा एग्जाम है एक हिसाब से, लेकिन इसका कटअप बहुत हाई जाता है, है ना। है बड़ा सिंपल, बड़ा सिंपल है, लेकिन इसका जो कटअप है बहुत हाई जाता है। और यह इस एग्जाम के लिए सबको फॉर्म भरता है। जितने भी कैंडिडेट्स जो इंग्लिश से डरते हैं, इंग्लिश नहीं पढ़ना चाहते हैं, तो वैसे कैंडिडेट्स भी इस एग्जाम का फॉर्म भर देते हैं, क्योंकि इसमें इंग्लिश नहीं है। और पहला एग्जाम में सिर्फ और सिर्फ जो इसका प्री होगा, उस प्री में आपका मैथ्स रहेगा और रीजनिंग रहेगा। इससे 40 क्वेश्चन, इससे भी 40 क्वेश्चन, तो इस प्रकार से टोटल 80 क्वेश्चन रहेगा। और यह एग्जाम बहुत ही इजी एग्जाम माना जाता है, लेकिन उतना भी इजी नहीं है जितना सोच रहे हैं आप लोग। इसके लिए भी आपका प्रैक्टिस चाहिए। अगर आपका अच्छा प्रैक्टिस है, अगर आप लोग कम समय में क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं तो यह एग्जाम आराम से निकाल सकते हैं, है ना। और अगर आप लोग सॉल्व करते हैं लेकिन अगर टाइम लगाते हैं, बहुत ज़्यादा टाइम लगाते हैं, तो फिर अपना स्पीड को बढ़ाइए, क्योंकि देखिए 80 क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए 45 मिनट का टाइम मिलता है। 45 मिनट में 80 क्वेश्चन सॉल्व करना है और इजी क्वेश्चन रहेगा। जो भी क्वेश्चन मैथ से या फिर रीजनिंग से आता है, बहुत ही इजी इजी क्वेश्चन आता है। तो आपके स्पीड पे डिपेंड करता है। अगर आपका स्पीड बढ़िया है, अगर आप लोग एक क्वेश्चन को सॉल्व करने में मैक्सिमम 30 सेकेंड लगा रहे हैं, तो आप लोगों का आप लोगों का यही एग्जाम निकल जाएगा, ठीक है। थोड़ा रीजनिंग में प्रैक्टिस कीजिएगा, सीटिंग अरेंजमेंट, पजल, इन सबको थोड़ा प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि देखिए इन सब में आप लोगों को फंसा सकता है। और अगर इन सब का प्रैक्टिस किए और मैथ में Simplification हुआ, अप्रोक्सीमेशन हुआ, नंबर सीरीज हुआ, तो इन सब का अगर प्रैक्टिस कर रहे हैं तो यह एग्जाम आसानी से निकाला जा सकता है। तो चलिए आज हम लोग Simplification के कुछ क्वेश्चन को डिस्कशन करते हैं। और पहले आप लोग ट्राई कीजिएगा और कोशिश कीजिएगा कि 30 सेकेंड में बन जाए। और 30 सेकेंड से अगर अधिक लग रहा है तो आप लोग उसको 30 सेकेंड से अधिक मत लगाइएगा। और मेरे अप्रोच को देखिएगा, देखिएगा कि मैं किसी भी क्वेश्चन को 30 सेकेंड से अधिक नहीं लगाऊंगा, 30 सेकेंड से कम ही लगेगा। देखिए यह एग्जाम बहुत ही इजी एग्जाम माना जाता है, बहुत ही आसान एग्जाम है। तो यहाँ पर क्वेश्चन भी बहुत टफ नहीं आता है, लेकिन आप लोगों को जल्दी जल्दी सॉल्व करना है। तो चलिए हम लोग बनाना प्रारंभ करते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन आप लोगों को स्क्रीन में दिख रहा है, आप लोग इसको बनाइए और कोशिश कीजिए कि 30 सेकेंड से पहले ही बनाएं, 30 सेकेंड से अधिक ना लगाएं। 30 सेकेंड से पहले बनाने का प्रयास कीजिए। देखिए आप लोग 30 सेकेंड का टाइम लगाइए और 30 सेकेंड में अगर बनता है तो ठीक है, और अगर 30 सेकेंड में नहीं बनता है तो मेरे अप्रोच को देखिए, और मैं किसी भी क्वेश्चन को 30 सेकेंड से अधिक नहीं लगाऊंगा। और आप लोगों को भी यही अप्रोच लगाना है ताकि समय का बचत हो और कम समय में जल्दी ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन बन जाए। ठीक है, तो चलिए मैं क्वेश्चन को एक बार नोट डाउन कर लेता हूं। देखिए आप लोगों को दिख रहा है लेकिन मैं नोट डाउन कर रहा हूं क्वेश्चन को। देखिए आप लोगों का टाइम 30 सेकेंड पार हो चुका है और आप लोगों में से बहुत जन आंसर निकाल लिए होंगे। और चलिए अब मैं बनाता हूं इस क्वेश्चन को। तो देखिए इस क्वेश्चन को बनाने के लिए 30 सेकेंड भी नहीं, उससे भी कम लगेगा। यह क्वेश्चन नंबर 61 है, क्योंकि मैं जिस बुक को प्रीफर कर रहा हूं, जिस बुक से मैं सॉल्व करा रहा हूं, उसका क्वेश्चन नंबर 61 है। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए ये डिवाइड में है, तो जैसे ही हम 280 को 4 से डिवाइड करेंगे तो ये कटेगा 70 बार में, और 70 को 2 से डिवाइड करेंगे तो होगा 35, और इधर आपका हो रहा है 170 माइनस क्वेश्चन मार्क, तो क्वेश्चन मार्क बराबर हो जाएगा 170 माइनस 35 बराबर हो जाएगा आपका एक सौ पैंतालीस, एक सौ पैंतीस आंसर। ठीक है, यानी कि 70 में से 35 घटेगा तो 35। तो इस प्रकार से देखिए मुश्किल से मुश्किल 10 सेकेंड लगा इस क्वेश्चन को सोल्व करने में, और आप लोगों का भी 10 सेकेंड ही लगा होगा। मैक्सिमम की बात करें तो 30 सेकेंड, 30 सेकेंड से अधिक नहीं लगना चाहिए। ठीक है, अब चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग को दिख रहा है क्वेश्चन नंबर 62, और इसके लिए भी आप लोगों को मिलता है 30 सेकेंड, इसके लिए भी मिलता है 30 सेकेंड, और आप लोग अपने से 30 सेकेंड ले लीजिए और कोशिश कीजिए कि उससे पहले बनाने का। 30 सेकेंड भी मैक्सिमम टाइम है, कोशिश कीजिए कि 30 सेकेंड से भी कम में बन जाए। और चलिए मैं क्वेश्चन नंबर 62 को उतारता हूं। देखिए आप लोगों को साइड में दिख रहा है, राइट साइड में क्वेश्चन पर मैं उतारता हूं। चलिए चलिए 30 सेकेंड पार हो गया और आप में से बहुत जन का आंसर आ भी गया होगा। तो चलिए मैं सॉल्व करता हूं, आप लोग ध्यान दीजिए। तो देखिए आप लोग अगर अपना मैथ का कैलकुलेशन का स्पीड को बढ़ाना चाहते हैं तो 30 तक का square root, under root, cube ये सब याद कर लीजिएगा, टेबल याद कर लीजिएगा, क्यूब रूट याद कीजिएगा, स्क्वायर रूट याद कीजिएगा, क्योंकि ये सब जो है आप लोगों का स्पीड को बढ़ा देगा। ठीक है, तो चलिए मैं सॉल्व करता हूं इस क्वेश्चन को। तो देखिए 144, ये 12 हो जाएगा, ये 13 हो जाएगा, 12 और 13 25, 25, देखिए 12 और 13 को जोड़ेंगे तो 25, और 25 को 3 से गुना करेंगे तो 75, और 75 बराबर हो रहा है देखिए क्वेश्चन मार्क डिवाइडेड बाय 5, तो क्वेश्चन मार्क इजुकल टू हो जाएगा 75 गुना 5। तो 75 गुना 5 जैसे हम करेंगे तो देखिए 375 आ गया। मुश्किल से मुश्किल 10 सेकेंड लगा होगा, मुश्किल से मुश्किल 10 सेकेंड लगा होगा। तो इस प्रकार से हम लोग 62 को बना लिए। अब चलिए इसको मैं मिटा देता हूं और देखिए क्वेश्चन नंबर 63 आप लोगों को स्क्रीन में दिख रहा है। इसके लिए भी आप लोगों को मिलता है 30 सेकेंड। 30 सेकेंड में इसको सॉल्व करने का प्रयास कीजिए और तब तक मैं क्वेश्चन को यहां पर उतारता हूं। कोशिश कीजिए कि 30 सेकेंड से भी कम लगे, 30 सेकेंड भी मैक्सिमम टाइम है, मिनिमम टाइम आप लोग लगाने का प्रयास कीजिए, कम से कम टाइम। तिरसठ नंबर। तो चलिए आप लोगों का 30 सेकेंड बीत गया, आप ध्यान दीजिए मैं सॉल्व करता हूं। तो देखिए 12 गुना 5 बोडमास का रूल है, तो अगर रूल पता है तो जानते होंगे आप लोग कि डिवाइड को पहले सॉल्व करना पड़ता है। तो देखिए ये कटेगा 3 बार में, तो देखिए तीन पचे पंद्रह, और 15 को अगर हम 8 से गुना करते हैं तो 15 को 8 से गुना करने पर हम लोगों का आता है देखिए 120। तो इस प्रकार से 120 इसका आंसर आ गया। मुश्किल से मुश्किल 10 सेकेंड लगा होगा, यह बराबर है। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों को दिख रहा है, इसको भी जल्दी से सॉल्व कीजिए और तब तक मैं क्वेश्चन को उतारता हूं एक बार।
और देखिए आप लोगों का 30 मिनट कंप्लीट हो गया है। अब चलिए मैं इसको सोल्व करता हूं। तो देखिए परसेंटेज को फ्रैक्शन में कैसे लिखते हैं इसका मैं एक वीडियो बना दूंगा, पर आप लोग इसको याद कर लीजिएगा। और अभी बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि देखिए यह तो चलिए आसान परसेंटेज है, लेकिन किसी किसी क्वेश्चन में ऐसा परसेंटेज दिया रहेगा कि उसको आप सिंपल फॉर्म में लिखते लिखते बहुत टाइम लगाएंगे, और अगर आप लोगों को याद रहेगा तो उसको तुरंत बना सकते हैं। तो चलिए इसको हम बनाते हैं। तो देखिए 120% को हम लिख सकते हैं 6/5, ठीक है। चलिए मैं समझाता हूं, मैं उतना जल्दी नहीं बनाता हूं इसको क्योंकि इसमें समझाना पड़ेगा। मैं इसको लिख सकता हूं 6/5, ऑफ का मतलब गुना होता है, और गुना 750 और divided by question mark is equal to 25। देखिए इसको हम काटेंगे तो कटेगा आपका पंद्रह पचे पचहत्तर, डेढ़ सौ, और डेढ़ सौ अगर काटेंगे तो देखिए पंद्रह छह नब्बे, नौ सौ हो गया, और नौ सौ डिवाइडेड बाई एक्स बराबर आपका 25। और जैसे ही हम x बराबर x का वैल्यू निकालेंगे तो 900 को डिवाइड कर देंगे 25 से, तो जैसे ही हम इसको 25 से डिवाइड कर देंगे तो देखिए 36 आंसर निकल जाएगा, 36 इसका राइट आंसर है। तो इस क्वेश्चन को बनाने में हमको भी थोड़ा सा लेट लगा क्योंकि इसमें हम आप लोगों को समझाएं कि परसेंटेज को फ्रैक्शन में कैसे लिखते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप लोगों को दिख रहा है, इसको भी आप लोग जल्दी से बनाने का प्रयास कीजिए। मैं इसको रब कर देता हूं। और देखिए मैक्सिमम 30 सेकेंड, मैक्सिमम 30 सेकेंड, और 30 सेकेंड से अधिक तो लगना ही नहीं है, लगाना ही नहीं है, उससे जितना कम हो सके। अगर 5 सेकेंड में बना सक, बनाने सक रहे हैं, 10 सेकेंड में बनाने सक रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं सक रहे हैं तो मैक्सिमम लगाइए 30 सेकेंड, लेकिन 30 सेकेंड से अधिक बिल्कुल भी मत लगाइए, है ना, 30 सेकेंड से अधिक बिल्कुल भी मत लगाइए।
तो देखिए आप लोगों का 30 सेकेंड कंप्लीट हो गया। अब मैं इसको बनाता हूं, आप लोग ध्यान दीजिए। तो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप लोग कभी भी इसको तोड़िएगा मत। अगर आप लोग ऐसा बना रहे हैं कि आठ दूना सोलह और एक सत्रह, सत्रह बटा दो और छह चौके चौबीस और पांच उनतीस बटा छह, और अगर ऐसा बन ऐसा कर रहे हैं तो देखिए वह मेथड को छोड़ दीजिए, उस मेथड को भूल जाइए, वह अब बच्चा वाला मेथड रहा। उस मेथड से अगर बनाएंगे तो बनेगा, लेकिन बनेगा एग्जाम, बाकी बच्चे एग्जाम के सारे क्वेश्चन सोल्व करेंगे तब तक आप लोग एक ही क्वेश्चन सोल्व करते रहेंगे, तो उस मेथड को भूल जाइए। लेकिन बेसिक तो वही है, पर आप लोग इस मेथड को देखिए, इसमें आप लोगों का टाइम बचेगा। तो जो अभी देखिए इसको पहले सोल्व कीजिए, है ना। जो घर के बड़े सदस्य हैं तो सदस्यों को, बड़े सदस्यों को पहले जोड़िए। तो देखिए एट माइनस फोर और ये माइनस प्लस में बदल जाएगा। तो देखिए हम इनको ले लिए, इसका भी बड़ा वाला को, इसका भी बड़ा वाला को, इसका भी बड़ा वाला को। अब देखिए कौन बचा, तो एक बटा दो बचा, माइनस पांच बटा छह बचा, और ये तो प्लस में बदल जाएगा तो सात बटा बारह बचा। तो देखिए आठ में से चार घटेगा तो चार होगा, और चार में से तीन जोड़ेंगे तो सात होगा, ठीक है ना। और ये प्लस रहने दीजिएगा। देखिए हम सबको बारह बनाना चाहते हैं, अगर हम सबको बारह बनाना चाहते हैं तो इसको बारह बनाने के लिए छह से गुना करना पड़ेगा। तो अगर हम नीचे में छह से गुना करेंगे तो ऊपर भी छह से गुना करना पड़ेगा। देखिए इसको बारह बनाने के लिए दो से गुना करना पड़ेगा, और अगर नीचे दो से गुना किए तो ऊपर भी दो से गुना करना पड़ेगा, मतलब पांच दूना दस। और देखिए ये तो खुद में बारह है, मतलब ये सात हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए इस प्रकार से सात प्लस, अब देखिए ऊपर को जोड़िएगा तो देखिए तेरह में से दस घटेगा तो तीन, तीन बटा बारह, इसको काटिएगा तो एक बटा चार, यानी कि सही आंसर निकल जाएगा सात पूर्णांक एक बटा चार, ये इसका सही आंसर है, ठीक है। तो देखिए जिस विधि से हम बनाए इस विधि से बहुत ही कम टाइम लगता है, और जैसा कि आप लोग इसको सॉल्व करके बनाने का विधि सीखे हैं इससे पहले, तो उस विधि से बहुत ही ज्यादा टाइम लगता है, उस विधि को आप अप्लाई मत कीजिएगा यहाँ पर। देखिए क्वेश्चन नंबर 66 आप लोगों को स्क्रीन में दिख रहा है, और इसके लिए भी 30 सेकेंड ही लीजिए आप लोग, 30 सेकेंड से अधिक मत लीजिए। और तब तक मैं, आप लोग बनाइए, तब तक मैं क्वेश्चन को बोर्ड में उतार रहा हूं।
I hope आप लोग बना लिए होंगे। तो चलिए अब मैं इसे बनाता हूं और देखिएगा कि इसको बनाने के लिए कम से कम टाइम लगाना है और मैं कम से कम टाइम लगाने का प्रयास करूंगा। तो चलिए बनाते हैं। तो देखिए 275 है प्लस चौंसठ परसेंट, तो हम चौंसठ गुना सात सौ पचास बटा सौ कर सकते हैं, क्योंकि इस परसेंटेज को हम परसेंटेज के लिए सौ आता है, और is equal to सात सौ पचास प्लस क्वेश्चन मार्क। और देखिए अगर हम इसको काटते हैं तो देखिए ये कटेगा आपका पच्चीस या पचहत्तर और पच्चीस चौके सौ, है ना। और पच्चीस से जैसे ही हम काटेंगे इसको, मतलब काट दिए तो देखिए सोलह चौके चौसठ, सोलह तीन अड़तालीस, चार सौ अस्सी आ रहा है। चार सौ अस्सी में से अगर आप दो सौ पचहत्तर को जोड़ेंगे तो देखिए आ रहा है सात सौ पचपन, और इधर माइनस करना है सात सौ पचास, तो इस प्रकार से फाइव इसका सही आंसर आ गया। मुश्किल से पंद्रह सेकेंड लगा होगा। आप लोगों को समझाएं इसके लिए थोड़ा सा ज्यादा लग सकता है, नहीं तो यह क्वेश्चन पंद्रह सेकेंड का ही है। चलिए क्वेश्चन आप लोगों को दिख रहा है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन, और इसके लिए भी आप लोग तीस सेकेंड ही लीजिए, और तब तक मैं आप लोग सॉल्व कीजिए, तब तक मैं इस क्वेश्चन को बोर्ड में उतार रहा हूं। तो चलिए आप लोग शायद इसको बना लिए होंगे। तीस सेकेंड का क्वेश्चन ये है नहीं, उससे कम ही समय में बन गया होगा। तो देखिए, देखिए यह इस अगर हम लोग इसको तोड़ेंगे तो पंद्रह निकलेगा, इसका नौ निकलेगा और बारह का एक सौ चौवालीस। तो आप इसको यूनिट डिजिट से भी बना सकते हैं, क्योंकि देखिए जितना भी ऑप्शन में दिख रहा है सबका यूनिट डिजिट अलग अलग है। तो अगर हम लोग इसको जोड़ते हैं तो देखिए नौ और पांच चौदह, चौदह और चार अठारह, यानी जिसका भी यूनिट डिजिट एट है वही इसका सही आंसर होगा। और ऑप्शन देखिए एक ही को दिख रहा है एक सौ अड़सठ, जिसका लास्ट में आठ है। तो इस प्रकार से यूनिट डिजिट का भी प्रयोग कीजिएगा, जब यूनिट डिजिट लगे तो यूनिट डिजिट भी लगाना है, ठीक है। देखिए आप लोगों को अगला क्वेश्चन दिख रहा है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट, और इसको आप लोग तीस सेकेंड में बनाइए। तीस सेकेंड काफी है इसको सॉल्व करने के लिए। और मैं इसको मिटा के तब तक मैं बोर्ड में क्वेश्चन को लिख रहा हूं। सिक्सटी एट।
ठीक है, तो आप लोग देखिए यहाँ पर पॉइंट है, आप लोग बना लिए होंगे। अब ध्यान दीजिए, मैं सॉल्व कर रहा हूं इस क्वेश्चन को। तो देखिए इसको सॉल्व कर रहा हूं मैं, 510 डिवाइडेड बाय क्वेश्चन मार्क, ये आपका 18, इसका अगर हम निकालेंगे तो 18 निकलेगा, 18 और प्लस 3.25, तो देखिए निकल रहा है 510 divided by question mark is equal to 21.25। और जैसे ही हम 510 को 21.25 से डिवाइड करेंगे तो देखिए हम लोगों का आंसर निकल जाएगा 24, 24 और 24। देखिए आप यहाँ पर एक लॉजिक लगा सकते हैं, जैसे ये 0.25 है तो 0.25 को 4 से गुना करेंगे तो एक में तब्दील होगा, है ना। तो यहाँ पर उस लॉजिक को भी लगा सकते हैं, थोड़ा सा कॉमन सेंस को लगाना पड़ता है ताकि कैलकुलेशन जल्दी से हो जाए, ठीक है। और चलिए आप लोगों को देखिए अगला क्वेश्चन दिख रहा है, इसको भी जल्द से जल्द बनाने का प्रयास कीजिए, मैक्सिमम 30 सेकंड लगाइए और कोशिश कीजिए कि उससे भी पहले बन जाए। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 69 दिख रहा है आप लोगों को स्क्रीन में, आप लोग सॉल्व कीजिए, तब तक मैं क्वेश्चन को उतार रहा हूं। I hope आप लोग बना लिए होंगे। अब चलिए मैं सॉल्व करता हूं। तो देखिए साढ़े बारह परसेंट को हम एक बटा आठ लिख सकते हैं, इसको परसेंटेज को हम एक बटा आठ लिख सकते हैं, और ऑफ का मतलब गुना होता है 120 प्लस इसको हम एक्स मान लेते हैं थोड़ा देर के लिए, और यह 45। तो जरा गौर फरमाइएगा, तो हम इसको बोल सकते हैं कि 120 plus x is equal to पैंतालीस गुना आठ, तो 120 प्लस एक्स बराबर 45 को जैसे ही हम 8 से गुना करेंगे तो निकल जाएगा, देखिए निकलता है 360, ठीक है ना। देखिए आठ पंचे चालीस, चार रहा बत्तीस और चार छत्तीस, और जैसे ही x का वैल्यू निकालेंगे तो 360 में से 120 घट जाएगा तो 240 इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन बनाते हैं, और आज का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 70 देखिए आप लोगों को स्क्रीन में दिख रहा है, इसको बनाइए और इसके लिए भी मैक्सिमम आप लोग 30 सेकंड लीजिए, और जब तक आप लोग <clears throat> बना रहे हैं तब तक मैं क्वेश्चन को नोट कर रहा हूं बोर्ड में। 572 डिवाइडेड बाय 13 गुना, आप लोग बनाइए, I hope आप लोग बना लिए होंगे। चलिए अब मैं सोल्व करता हूं इस क्वेश्चन को। तो देखिए बोडमास का रूल क्या कहता है कि पहले डिवाइड को सोल्व करना है। तो जैसे ही हम इसको तेरह से काटेंगे तो देखिए तेरह चौके बावन और तेरह चौके बावन यानी चौवालीस गुना बारह माइनस सोलह बराबर एट का पावर क्वेश्चन मार्क। तो देखिए जैसे ही हम चौवालीस को, तो देखिए शॉर्टकट आप गुना कर सकते हैं, थोड़ा सा लॉजिक लगा सकते हैं। अगर हम 440 को 10 से गुना करेंगे, सॉरी अगर हम 44 को 10 से गुना करेंगे तो 440 निकलेगा और फिर 2 से गुना कर देंगे मतलब 88 होगा, यानी इसका जो जोड़ होगा इसका जोड़ आपका निकल जाएगा देखिए 528। 528 में से 16 अगर हम घटा देंगे तो 528 में से 16 घटाने पर देखिए हम लोगों का आएगा आपका 512, 512 आएगा। और 512 मतलब इस साइड से 512 आ गया और इधर से आपका आया 8 का पावर क्वेश्चन मार्क। यानी जब भी ऐसा क्वेश्चन मिले, आप लोग जान लीजिए, जब भी ऐसा क्वेश्चन मिले जैसे कि इसका बेस 8 है तो इसका भी बेस 8 बनाना पड़ेगा। तो आप सभी को पता है कि 512 को हम 8 का क्यूब लिख सकते हैं। तो इधर से आया 512 को हम लिख दिए 8 का क्यूब और इधर आपका देखिए 8 का पावर क्वेश्चन मार्क। तो बेस और बेस इक्वल हो गया। जब बेस इक्वल होता है तो पावर भी इक्वल होता है, यानी कि question mark is equal to three और थ्री ही इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो इस प्रकार से हम लोग इसको बना लिए। आज 10 गो Simplification देखें जो कि आसान ही है, बहुत आसान है और आसान ही आने वाला है आप लोगों का एग्जाम में। देखिए यहाँ पर जो भी अभी पढ़ाया जाएगा एग्जाम ओरिएंटेड ही पढ़ाया जाएगा, क्योंकि देखिए एग्जाम के लिए अब, अब अधिक दिन बचा हुआ है नहीं। आप लोग एग्जाम तक जुड़े रहिए, आप लोगों का मैथ बनाने का जो स्पीड है बढ़ जाएगा और रीजनिंग का भी सारा सेशन जितना भी इसका सेक्शन है, जैसे खास करके उसमें इंपॉर्टेंट रोल निभाता है आपका पजल हुआ, सीटिंग अरेंजमेंट हुआ, सिलोजिज्म हुआ, तो ये सब भी पढ़ाया जाएगा। और जो रीजनिंग है बहुत ही जाने माने टीचर के द्वारा पढ़ाया जाएगा, आप लोग सबको जानते होंगे उनको, वो आप लोगों को पढ़ाएंगे, ठीक है। और मैं आप लोगों का मैथ पढ़ाऊंगा और मैथ का स्पीड को मैं आप लोगों का बढ़ाऊंगा, ठीक है। तो आप लोगों को अगला वीडियो जल्दी मिलेगा, तब तक लोग घर में रहें, सुरक्षित रहें और प्रैक्टिस को मजबूत करते ही रहें, ठीक है। और अभी मैक्सिमम आप लोग जितना भी हो सकता है मॉक लगाइए, ठीक है, मॉक टेस्ट लगाइए।